Hey guys, hope you are doing well. So अभी फ़र्स्ट राउंड के काउंसलिंग का एक फाइनल स्टेप, एक फाइनल प्रोसेस जो अभी तक बाकी था वो अभी फाइनली आ चुका है गाइज। आज शाम को वो पब्लिश हो चुकी है Nchm Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे। Vacancy after first round allotment ये अभी फाइनली पब्लिश हो चुकी है। ये होता क्या है, इससे क्या आ, समझ में आएगा हम लोगों को, इससे इसका काम क्या होता है, ये सब कुछ आगे इस वीडियो में हम लोग पूरी डिटेल तरीके से जानने वाले हैं गाइस।
बेसिकली आप इतना समझ के चलो कि इससे आपको ये आइडिया लग जाने वाला है ना, मतलब एक SEAT MATRIX आता है, उस SEAT MATRIX से आपको इतना पता लग जाएगा कि अभी जो सेकेंड राउंड का काउंसलिंग होगा उसमें टोटल कितने सीट पे, आ, टोटल कितने सीट के लिए काउंसलिंग सेकेंड राउंड में होने वाला है। जैसे कि सपोज मैं अभी आपको आगे दिखाने वाला हूँ कि जैसे किसी कॉलेज में 300 सीट था पहले, जैसे AIHM Chandigarh उसमें 300 समथिंग टोटल इनटेक है उनका, और फ़र्स्ट राउंड के काउंसलिंग के बाद अभी सेकेंड राउंड के लिए कितना सीट उसमें वैकेंट है वो सारी डिटेल के लिए जो SEAT MATRIX होता है वो पब्लिश किया जाता है Nchm Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर में। तो पूरी डिटेल से अभी जानने वाले हैं। तो सबसे पहले इस SEAT MATRIX को देखने के लिए हम लोगों ने Nchm Counselling के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आप देख लोगे ई सर्विसेज में आपको यहाँ पे SEAT MATRIX का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरीके से एक ऑप्शन ओपन होकर के आता है। यहाँ पे आप देख लोगे SEAT MATRIX फॉर बीएससी वाला जो है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने में इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आपको राउंड नंबर पे क्लिक करना है। राउंड नंबर पे देख लो वन और टू है। आज दोपहर तक यहाँ पे सिर्फ राउंड वन ही शो कर रहा था, लेकिन अभी सेकंड राउंड का जो SEAT MATRIX है वो आ गया, तो वो भी यहाँ पे हम लोग सेकंड राउंड करके देख सकते हैं। लेकिन अभी फिलहाल यहाँ से आप ये सेकंड राउंड नंबर सेकंड को सेलेक्ट करके आगे प्रोसीड नहीं कर सकते, क्योंकि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक यहाँ पे कुछ अपडेट नहीं आया है सेकंड राउंड को लेकर के गाइस। मतलब यहाँ पे दिख तो रहा है, लेकिन यहाँ क्लिक करने के बाद डेटा अवेलेबल नहीं है इसमें। तो इसका भी उपाय है, मैं दिखाता हूँ कैसे करना है। तो यहाँ से आप राउंड वन को सेलेक्ट करके institute type all, institute all मैं कर रहा हूँ, आप किसी इंडिविजुअल इंस्टीट्यूट को भी कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑल क्लिक करके मैं सिंपली सीट में टोटल इनटेक पे क्लिक करके सबमिट कर दे रहा हूँ गाइस। जैसे आप यहाँ पे सबमिट करोगे टोटल इनटेक जो है वो आपके सामने में ओपन होकर के आ जाएगा कि कौन से कैटेगरी में टोटल कितने सीट्स है। अब यहाँ पे आप देखो, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे ले, ले रहा हूँ यहाँ पे AIHM Chandigarh को गाइस। AIHM Chandigarh में आप यहाँ पे देख लोगे टोटल सीट यहाँ पे 303 है, यानी कि 303 सीट्स हैं टोटल इनटेक है इनका। अब देख लो यहाँ पे सेकेंड राउंड में कितने सीट पे काउंसलिंग होना है वो अभी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। मीन्स फ़र्स्ट राउंड में कितने सीट पे यहाँ पे एडमिशन हो चुका है और इन 303 सीट में से टोटल कितने सीट्स अभी वैकेंट है जिस पे सेकंड राउंड का काउंसलिंग होगा। तो उसको देखने के लिए हम लोगों ने सिंपली यहाँ पे Nchm Counselling के वेबसाइट पे आ जाना है। अब यहाँ पे आप देख लोगे ई सर्विसेज में गाइज टेंटेटिव वैकेंसी पोजीशन दिख रहा है, इस पे हम लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपके सामने में इस तरीके से इंटरफेस रहेगा और यहाँ पे देख लो आप
Round two tentative vacancy position for B S C H H A, इस पर हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो गाइस, आपके सामने में इस तरीके से एक पीडीएफ ओपन होकर के आ जाएगा। अब इस पीडीएफ को आप ज़रा ध्यान से देखोगे, यहाँ पे सब कुछ आपका जो भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाने वाला है। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे आपको सब पता चल जाएगा कि कौन से IHM में टोटल कितना सीट है और फर्स्ट राउंड में कितने सीट वहाँ पे फिल हो चुके हैं, कितने सीट पे एडमिशन हो चुका है और सेकेंड राउंड के लिए वहाँ पे कितने सीट बचे हैं, मीन्स कितने सीट्स पे वहाँ पे अभी एडमिशन प्रोसेस होगा, काउंसलिंग प्रोसेस होगा अभी सेकेंड राउंड के काउंसलिंग के लिए। तो यहाँ पे देख लो, अभी जैसा कि हम लोगों ने देखा है अभी total intake A I H M Chandigarh का एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे A I H M Chandigarh ले रहा हूँ, आप, आप जिस भी IHM का देखना चाहो देख सकते हो गाइस। AIHM Chandigarh में टोटल सीट तीन सौ तीन है, थ्री हंड्रेड थ्री। अब यहाँ पे आप देख लोगे tentative vacancy position for round two counselling जो है, यहाँ पे AIHM Chandigarh में टोटल जो वैकेंट सीट है वो 130 है गाइस। अगर आप 303 में 130 माइनस करते हो तो आपके पास निकल के आ जाता है 173 गाइस। इट मीन्स कि अभी AIHM Chandigarh में 303 सीट में से 173 सीट्स पे एडमिशन ऑलरेडी हो चुकी हैं। जो रेस्ट जो वैकेंट सीट बचा है वो है आपके पास 130 गाइस। अब इस तरीके से आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि फर्स्ट बाकी सारे IHM का भी ऐसे ही देख करके कि कौन से IHM में टोटल कितने सीट हैं और वैकेंट, ये जो वैकेंसी वाला है इसमें कितना सीट वहाँ पे दिख रहा है, वैकेंट सीट कितना दिख रहा है, उसमें आप मतलब टोटल सीट में से ये वैकेंट सीट को माइनस कर दोगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि उस IHM में फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग प्रोसेस में टोटल कितने सीट पे एडमिशन हो चुका है और सेकेंड राउंड के लिए टोटल कितने सीट बचे हैं, कितने सीट पे एडमिशन होना है। तो गाइज यही है वैकेंसी पोजीशन को देखने का तरीका।
इसी तरीके से आप बाकी सारे IHM का भी देख सकते हो, थोड़ा सा टाइम दोगे और थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको पता चल जाने वाला है कि कौन से कॉलेज में कितने राउंड, कितने सीट पे काउंसलिंग होने वाला है सेकंड राउंड में। देखो यार, ये वीडियो मैं जल्दी जल्दी बना रहा हूँ आप लोग को समझाने के लिए, अपडेट देने के लिए, क्योंकि आगे मुझे और भी सारे अपडेट्स आप लोगों के लिए लाने हैं। और ख़ास करके अभी सेकेंड राउंड के, के काउंसलिंग प्रोसेस पे पूरी डिटेल तरीके से एक वीडियो बनाना है, जिसमें आप लोगों को मैं उस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ आज रात तक या फिर कल सुबह सुबह तक वो वीडियो अपलोड हो जाएगा, जिसमें क्लियर तरीके से बताया गया है कि आप लोगों को सेकेंड राउंड के काउंसलिंग प्रोसेस में क्या करना है, क्या नहीं करना है, कौन सा बेस्ट वे है जिससे आपको आपका डिज़ायर कॉलेज मिल सकता है। मतलब full information about NCHM counselling second round counselling वाला वीडियो जो है वो कल सुबह या फिर आज रात तक अपलोड हो जाने वाला है, तो उस वीडियो को जरूर देखना। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो NCHM Counselling और Hotel Management से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।